आप लोग बार बार कमेंट कर रहे थे कि सर Ode to Autumn का बनाइए जो John Keats के द्वारा लिखा गया है। तो इस वीडियो में हम लोग Ode to Autumn जो आपके चैप्टर में दिया गया है उसके बारे में उसका अर्थ हम लोग समझेंगे, अच्छे से समझेंगे। और बता दें कि बहुत सारे चैप्टर का एक्सप्लेनेशन बन चुका है और बहुत ही अच्छा बना है, आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। जिन्होंने देखा है बहुत सारा लाइक्स कमेंट्स भी आए हैं, तो आप लोग भी जा कर के देखें बाकी चैप्टर्स का। ये जो कलर किया हुआ लाइन है वो इम्पोर्टेंट लाइंस हैं जो आपके ऑब्जेक्टिव में काम आ सकते हैं, ठीक है। ये इन्हीं लाइनों से जो इम्पोर्टेंट लाइंस होते हैं उन्हीं से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये लाइंस इंपॉर्टेंट लाइंस है जिन्हें मैंने कलर कर दिया है, आप लोग देख सकते हैं। तो इन लाइंस को आप लोग ज़रूर, जब मैं पढ़ा रहा हूँ तो लाइंस को जब मैं पढ़ाऊँ तो आप लोग ध्यान से सुने उन लाइन को, बाकी पूरे लाइन को भी ध्यान से सुने। इस पहले हम John Keats के बारे में पढ़ते हैं, उसके बाद आपका जो चैप्टर है उस चैप्टर का अर्थ समझेंगे। कीट्स के बारे में भी जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि 26 साल की उम्र में, मात्र 26 साल की उम्र में पूरी दुनिया में अपना नाम करना कोई छोटी बात नहीं होती। ये इनकी मृत्यु मात्र 26 वर्ष की एज में हो चुकी थी, हो गई, और इन्होंने सिर्फ 26 साल की उम्र में इनका नाम इंग्लिश के महान लेखकों में किया जाता है, महान पोएट में इनका नाम आता है, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं। John Keats 1795 में इनकी, इनका जन्म हुआ था और 1821 में इनकी मृत्यु हुई थी। One of the greatest of English romantic poets, ये इंग्लिश रोमांटिक पोएट में से एक थे। बहुत सारे महान इंग्लिश रोमांटिक पोएट हुए हैं, विलियम वर्ड्सवर्थ, शेक्सपियर और भी बहुत सारे, लेकिन उनमें से ये भी एक थे, रोमांटिक पोएट थे। Was born at Moonfield London, London के मूनफील्ड नाम के शहर में इनका जन्म हुआ। He studied at Clark's school at Enfield, Enfield शहर के क्लार्क स्कूल में इन्होंने अपनी, अ, पढ़ाई की। Deeply interested in cricket and boxing, ये इनका जो है इंटरेस्ट वो बहुत ज़्यादा था क्रिकेट और बॉक्सिंग में। क्रिकेट और बॉक्सिंग में ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रखते थे देखने में या खेलने में। He grew into a voracious reader specially of Greek mythology. इनको बहुत ज़्यादा मज़ा आता था। ये एक वेरोस, वोरेसियस रीडर थे। वोरेसियस का वैसे मतलब होता है पेटू। पेटू आदमी को क्या होता है कि और खाएं और खाएं, समझे। तो वे ये जो थे वो एक वेरोस, वोरेसियस रीडर थे। तो ये मतलब इनका था कि ये और पढ़ें और पढ़ें, इस तरह से था। और को स्पेशली जो है ये क्या पढ़ते थे? ग्रीक मिथोलॉजी पढ़ते थे। मतलब ग्रीक जो है, ग्रीक की पुरानी कथाएँ, पुरानी जो कहानियाँ होती हैं वे पढ़ते थे। He even started a translation of Virgil's Aeneid. Virgil writer का नाम है और उनके एनीड जो है उनकी किताब का नाम है, पोएम उनके कविताओं का संग्रह है। इस राइटर का नाम है वर्गिल, वर्गिल का किताब है ये, ठीक है, एनेड। तो इसका ट्रांसलेशन भी उन्होंने शुरू किया करना उस किताब का, उस कविताओं का इंग्लिश में। His ambition to become a poet was fired. उनका जो कवि बनने का जो एम्बिशन है, कवि बनने का जो लक्ष्य है, वो सबसे पहले कब उनके मन में जागृत हुआ, फायर हुआ? By his first acquaintance with Spenser's Faerie Queene. सबसे पहले जब उन्होंने स्पेंसर की, स्पेंसर जो है वो लेखक का नाम है, एक पोएट का नाम है, जब सबसे पहले उन्होंने स्पेंसर का किताब, स्पेंसर की पोएम वाली किताब जिसका नाम है फेरी क्वीन, इसके राइटर हैं स्पेंसर, ठीक है, आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछे जा सकते हैं, ध्यान रखें। फेरी क्वीन के राइटर हैं स्पेंसर। जब वे इस किताब से एक्वेंटेंस हुए, परिचित हुए, इस किताब को उन्होंने पढ़ा, तब इनके मन में हुए, तब इनके मन में हुआ कि चलो मैं भी कविताएं लिखता हूँ। His first poem, उनकी पहली कविता, lines in imitation of Spenser, उनके पहले जो कविता है उसका नाम ये है, वॉज पब्लिश्ड इन नाइन एटीन फोर्टीन। सबसे पहले इनकी पहली कविता जो है वो 1814 में, 1814 ईस्वी में इनकी पहली कविता पब्लिश हुई और 1821 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई। मात्र जब इन्होंने कविता लिखना शुरू किया तो मात्र सात साल के बाद, सिर्फ सात साल में इन्होंने अपना नाम रोशन किया। तो उम्र जो है, उम्र लंबी नहीं होनी चाहिए, उम्र बड़ी होनी चाहिए। छोटी सी उम्र में जितनी उम्र आपके पास है, कभी भी कोई उम्र का या समय का ताना नहीं दिया दे सकता। देखिए, जो भी इंसान पैदा लेता है सबको 24 घंटे ही मिलते हैं एक दिन में, ठीक है, तो वो 24 घंटे ही मिलते हैं और जितने कोई कोई इंसान बहुत कम समय में अपना नाम रोशन कर जाता है, कोई सौ साल बीतने के बाद भी नाम, उसका नाम रोशन नहीं कर पाता है अपना। तो एक जज्बा होना चाहिए, जुनून होना चाहिए, एक अलग पहचान होनी चाहिए, आपका अलग एटीट्यूड होना चाहिए, तभी आप कम उम्र में अपना नाम रोशन कर सकते हैं, कुछ कर सकते हैं दुनिया में। His first volume of poetry, उनकी पहली काव्य संग्रह, वॉल्यूम ऑफ पोएट्री मतलब कविताओं का संग्रह, इनटाइटल्ड, जिसका टाइटल था, जिसका नाम था पोएम्स, उस किताब का क्या नाम था? पोएम्स, उनके किताब का टाइटल था poems, was published in 1817, 1817 ईस्वी में उनकी पहली कविताओं का किताब प्रकाशित हुआ।
जिसका नाम था पोएम्स। His poem, उनकी ही कविता का नाम है Endymion. Endymion was well appreciated by Wordsworth. उनकी जो कविता है इंडीमियन, उसे वर्ड्सवर्थ ने अप्रिशिएट किया। वर्ड्सवर्थ इंग्लिश के बहुत बड़े पोइट हैं, बहुत बड़े पोइट। उन्होंने इनकी कविताओं का प्रशंसा की, इनकी कविताओं की प्रशंसा की, इस कविता की, इंडीमियन की। It was published in 1818। ये कविता इनकी 1818 में पब्लिश हुई। His odes, odes का मतलब होता है जो ऐसी कविताएं जो गीत के तर्ज पर लिखी गई हो, मतलब मिला मिला करके लिखी जाती हैं। जैसे कोई अंत, अंतिम शब्द जो है वो फिर उसी के तरह जो अगला लाइन होता है उसका अंतिम शब्द उसी से मिलता जुलता है, सुनने में राइमिंग वर्ड्स की तरह होता है, तो उन कविताओं को कहते हैं ओड्स, गीत जिसे कहा जाता है। उनके ओड्स का नाम है, उनकी कविताओं का नाम है on Indolence, on a Grecian Urn, to Psyche, to a Nightingale, on Melancholy and Ode to Autumn. ये सारी कविताएं made him a great romantic poet of English literature. ये सारी कविताएं उन्हें इंग्लिश साहित्य की महान, इंग्लिश साहित्य के महान रोमांटिक पोएट बनाते हैं। आपकी किताब में जो दिया गया है Ode to Autumn, ये भी। So did Lamia and Hyperion, और, और इसी तरह लेमिया और हाइपरियन जो है वो इन्हीं का किताब है, वो भी बहुत ज़्यादा नाम किया था इस किताब ने। ही डाइड ऑफ ट्यूबरकुलोसिस, वे ट्यूबरकुलोसिस मतलब टीबी, आपने सुना होगा टीबी बीमारी का नाम। वो ट्यूबरकुलोसिस से उनकी मृत्यु 1821 में, 1821 ईस्वी में 26 साल की अवस्था में हो गई। But within this short span of life, लेकिन, लेकिन ये जो ज़िंदगी की जो छोटी सी जर्नी थी, स्पैन मतलब जर्नी, यात्रा, ये जो छोटा सा जो अवधि था अपनी ज़िंदगी का, he was able to achieve greatness, वे महानता हासिल करने में सक्षम हुए, उन्होंने महानता हासिल की। His poems and letters have depth beneath their beauty and reflect his awareness of the pains and sufferings of life. उनकी कविताएं और उनके जो पत्र हैं have depth beneath their beauty, वो सुंदरताओं के जड़ तक पहुंचती हैं, एंड रिफ्लेक्ट his awareness, और उसके अवेयरनेस को, उसके जागरूकता को दिखाती है, of the pains and sufferings of life, ज़िंदगी में कितने कष्ट हैं, क्या-क्या कष्ट हैं और क्या दर्द है, क्या पीड़ा होती है ज़िंदगी जीते जीने के समय, उसके, उसको दिखा दर्शाती है इनकी कविताएं। टू हिम, उनके अनुसार, a thing of beauty is a joy for ever, किसी भी चीज़ की सुंदरता का मतलब है कि उसका पूरा जीवन हमेशा उसका आनंद लिया जाए, ऐसी ऐसी वस्तुएँ जिसका हमेशा आनंद लिया जा सके, उसका मज़ा लिया जा सके, वही उसकी असली सुंदरता है। एंड ब्यूटी इज़ ट्रूथ, और जो सुंदरता है वो सत्य है। ट्रूथ ब्यूटी, जो सच्ची सुंदरता है वही सत्य है। इन द पोएम, इस कविता में जिसका नाम है ode to autumn, Keats describes, Keats, John Keats वर्णन करते हैं the beauty and characteristic spirit of autumn. Autumn season की जो विशेषता है और जो सुंदरता है उसका वर्णन करते हैं, करते हैं in a series of memorable pictures, जिसमें वो दर्शाते हैं। कविता जब आप पढ़ेंगे तब आपके आँख के सामने कुछ मेमोरेबल पिक्चर्स, कुछ यादगार तस्वीरें आएंगी इस कविता को पढ़ते समय। एग्जीबिटिंग मतलब बताते हैं the principle of beauty in nature, nature में जो प्रिंसिपल ऑफ ब्यूटी है, जो सुंदरता की जो सिद्धांत है, जो सुंदर, सुंदरता का जो सच्चाई है उसको बताते हैं। ठीक है, तो इसको, इस चैप्टर का Question Answer भी बन चुका है। अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा है तो उसका मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वो आप ज़रूर देखें। चलिए अब हम पोएम पढ़ते हैं, पोएम को समझते हैं अच्छे से। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। पहला पैराग्राफ है, तो जो चीज़ आपको समझ में नहीं आएगी मैं फ़ोटो, इसका जो पिक है, पिक्चर डालकर मैं समझाने की कोशिश करूँगा, आपको समझ में आएगा। जिन चीज़ों के बारे में आपको मैं बोलकर नहीं समझा सकता उसका मैं फ़ोटो डाल दूंगा, आप स्क्रीन पर आएगा वो आप देख, देख लीजिएगा, समझ में आएगा। ठीक है, तो चलिए इसमें राइटर ने, पोएट ने इसमें ऑटम सीज़न का वर्णन किया है। ऑटम सीज़न क्या होता है? गर्मी ख़त्म होने के बाद, जो गर्मी है वो ख़त्म होने के बाद जो है वो ठंडी का मौसम जब आता है तो उसके बीच में का जो मौसम होता है, ठीक है, तो सीज़न ऑफ मिस्ट्स, मिस्ट का मतलब क्या होता है? धूम, कोहरा, कोहरा जो लगता है, ठीक है, कुहेसा जो लगता है उसे मिस्ट्स कहते हैं। तो कोहरे का मौसम। And mellow fruitfulness, mellow, mellow का मतलब होता है मीठा और मधुर और सॉफ्ट, सॉफ्ट मतलब मुलायम, ठीक है, मुलायम और मीठा मौसम होता है। फ्रूटफुलनेस, इसमें जो है मधुरता जो है, फ्रूटफुलनेस का मतलब होता है प्रचुरता, पूरी तरह एकदम प्रचुर भरा हुआ। इस मौसम में मधुरता और जो एक सॉफ्टनेस जो है वो इस मौसम में भरी हुई है, भरी हुई रहती है। Close bosom friend of the maturing sun, और ये जो मौसम है वो मैच्योरिंग सन का एकदम बेस्ट फ्रेंड है। बॉजम फ्रेंड का मतलब होता है जिगरी दोस्त, ठीक है। ये जो है वो मैच्योरिंग मैच्योरिंग सन का मतलब होता है जो सन, जिस, जो सूरज जब उगता है, सूरज जब उगता है और वो जो मैच्योरिंग का मतलब होता है परिपक्व, ठीक है, पका हुआ। जैसे कि आपका कोई दोस्त है और वो एकदम एकदम मैच्योर है, ठीक है, एकदम उसे एकदम ज्ञान है हर चीज़ों का, ठीक है, आपकी बातों को वो समझता है, ठीक, आपके हिसाब आपके हिसाब से वो काम करता है, चलता है, आपका मदद करता है। जिगरी दोस्त कैसा होता है समझ सकते हैं आप। तो वो बॉजम फ्रेंड है और वो जो, ये जो ऑटम सीज़न है वो किसका जिगरी दोस्त है? वो मैच्योरिंग सन का जिगरी दोस्त है, सूरज का जिगरी दोस्त है, जो एकदम मैच्योर है, एकदम परिपक्व है। कंस्पायरिंग विद हिम, और ये जो ऑटम है वो उसके साथ योजना बनाता है। कंस्पायरिंग मतलब होता है स्कीम बनाना, योजना बनाना। How to load and bless, कि किस तरह से लोड कर दें, एकदम भर दें और एकदम ब्लेस करें, आशीर्वाद दें। किसको? विद फ्रूट, फल के साथ, फल दें आशीर्वाद के रूप में। किसको? तो द वाइन्स, वाइन्स मतलब होता है लताएं, जो फलों की जो लताएं जो आपके छज्जे पर, आपके एस्बेस्टस पर, किसी के गांव घर में चार होता है, फूस का घर होता है, उस पर जो लताएं जो फैली रहती हैं, उस पर जो है वो एकदम फल जो है एकदम लाद दें। ये प्लान बनाते हैं सूरज और ऑटम सीजन मिल करके कि लताओं को एकदम फल से लाद दें, फूलों से लाद दें। That round the thatch eaves run, जो थैच ईव्स, थैच ईव्स का मतलब होता है जो छज्जा होता है उसके किनारे किनारे लत्ती जो है, किसी भी जो लतरने वाली जो लत्ती होती है, जैसे अंगूर की लता हुआ या फिर जो कद्दू का जो लत्ती होता है, वो जो वाइन्स होता है, वो किस तरह दीवार पर लतरती है, दीवार के साइड से लतरती है, उसे ही थैच ईव्स कहा जाता है। उसके चारों तरफ लतरती है, ठीक है, रन मतलब वही फैलती है। To bend with apples the most cottage tree, और कॉटेज ट्री जो है जिस पर, जिस पर एप्पल का फल, जो एप्पल जो है, जो सेब है, वो जो फलता है उसको पूरी तरह एकदम झुका दें। बेंड मतलब होता है झुकाना। इतना सेब उस पेड़ पर डाल दें, इतना सेब फला दें कि वो पेड़ झुक जाए, बेंड हो जाए। एंड फिल ऑल फ्रूट, और सभी फलों को, जितने भी फल हैं इस सीज़न में उगते हैं, उन सभी फलों को फिल कर दे, भर दें। किससे? With ripeness to the core, एकदम भीतर तक, कोर मतलब एकदम अंदरूनी हिस्से तक, एकदम उसके आंतरिक भाग तक, राइपनेस से, एकदम मधुरता से, एकदम राइपनेस का मतलब होता है पकाओ, पकना, एकदम उसके भीतर तक उसको पका दे, एकदम मीठा बना दे उसको पका करके। टू स्वेल द गोर्ड, स्वेल का मतलब होता है फुलाना, ठीक है। गोर्ड को, कद्दू को एकदम गुद्देदार बना दें, स्वेल कर दें। And plump the hazel shells, hazel shells जो है वो हैजल एक नट का नाम है, बादाम का नाम, ठीक है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं उसका फोटो। उस, उसको जो है वो एकदम प्लम्प कर दें। प्लम्प का मतलब भी वही होता है कि एकदम गुद्देदार उसको बना दिया जाए, उसमें उसको एकदम उसके बीज को एकदम भर दें उस नट्स को, ठीक है। विद अ स्वीट कर्नल, उसे एक स्वीट कर्नल, मतलब कर्नल का मतलब होता है बीज, ठीक है, या फिर अंदरूनी हिस्से को भी कर्नल कहा जाता है। तो स्वीट कर्नल से एकदम मधुर, अंदरूनी हिस्से को एकदम मधुर बना दें। To set budding more and still more, और वो चाहते हैं ये दोनों मिल करके, ये जो दोस्त हैं, जो ऑटम सीजन है और ये जो सन है, ये जो मैच्योरिंग सन है, ये दोनों सोचते हैं कि चलो सेट करते हैं कि किस चीज़ के लिए सेट करते हैं, मतलब इसको योजना बनाते हैं, प्लान बनाते हैं किस चीज़ का, budding more and still more, अधिक से अधिक बडिंग हो, अधिक से अधिक कलियां खिले, कली होती है ना, कलियां अधिक से अधिक खिले। Later flowers for the bees, और बाद में जो फूल हैं वो किसके लिए सौंप दिया जाए, बीज मतलब मधुमक्खियों के लिए, ताकि मधुमक्खी उस फूलों के रस को चूसे, ठीक है। Until they think warm days will never cease, और वो जो मधुमक्खियां हैं वे ये सोचती हैं कि ये जो गर्मी का दिन है ये कभी ख़त्म नहीं होगा, मतलब ये जो, अम, ये जो धूप जो निकला है आज और ये जो कलियां जो खिली है, जो फूल खिले हैं, ये कभी ख़त्म नहीं होगा, ऐसे ही चलता रहे, चलता रहेगा, ठीक है। वो ये सोचती है और उन्हें नहीं लगता कि ये जो सीज़न है, वो जो ऑटम का सीज़न है वो ख़त्म भी होगा, फिर गर्मी का भी मौसम आएगा, ठीक है। और ये जो फूल जो, अम, ये जो फूल जो फूले हुए हैं, जहाँ से वो कलियाँ, जो मधुमक्खी है जहाँ से वो रस चूस रही है, ये मौसम भी ख़त्म होगा। तो कहीं ना कहीं पोएट ये बताना चाहता है कि जो चीज़ें, जो चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा आनंद देती हैं, जो चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा खुशी देती है, वो चीज़ें कभी ना कभी, और जब वो चीज़ आपको बहुत ज़्यादा आनंद देने, देने लगे, आपको बहुत ज़्यादा एक्साइट करने लगे, तब आप समझ लीजिए कि उसका अंत जो है वो नज़दीक आ चुका है, उसका अंत निश्चित है, वो ख़त्म होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर एक ये भी सेंस हो सकता है। तो और बता दें कि ये जो पोएम है Ode to Autumn जो है वो उनका लास्ट पोएम है। ये जो कवि हैं आपके, अम, John Keats, वो उनका लास्ट पोएम है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Until they think warm days will never cease, वो सोचते हैं कि ये जो गर्मी का दिन है, जो फूल फूले हुए हैं, ये कभी ख़त्म नहीं होंगे, ऐसे ही चलते रहेंगे। For summer has over brimmed their clammy cells, और वो जो गर्मी है, उस गर्मी ने, सूरज की जो गर्मी निकली है, वो जो मैच्योर सन ने जो गर्मी प्रदान की है, उस गर्मी से उनका जो क्लेमी सेल्स है, उस मधुमक्खियों का जो सेल है, मतलब उसका जो छाता है, जो चिपचिपा छाता है, शहद जब छाते में लगता है तो चिपचिपा हो जाता है, तो क्लेमी मतलब होता है चिपचिपा। वो जो चिपचिपा छाता है वो एकदम ओवर ब्रिम्ड हो चुका है, एकदम भर चुका है, लबालब भर चुका है। तो उन्हें लगता है कि ऐसा ही जो मेरा शहद है, ऐसा ही लबालब हमेशा भरा रहेगा। ठीक है, चलिए अब अगला पैराग्राफ देखते हैं। पहले पैराग्राफ में कवि ने ऑटम सीजन को एक इंसान के रूप में प्रस्तुत किया, जो इंसान सूरज का दोस्त है। ठीक है, उस इंसान के रूप में प्रस्तुत किया जो जिस जिस तरह कोई इंसान योजना बनाता है, उसी तरह कवि सोच रहे हैं कि ये जो ऑटम सीजन है वो इस सूरज के साथ मिलकर के योजना बना रही है कि चलो फलों को पकाते हैं, उसके अंदरूनी भाग को भर देते हैं, फुला देते हैं, ये सारी योजनाएं बनाते हैं। तो पहले पैराग्राफ में यहाँ से यहाँ तक इसमें कवि ने ऑटम सीजन को एक इंसान के रूप में प्रस्तुत किया जो सूरज का दोस्त है, बॉजम फ्रेंड है, जिगरी यार है। अब दूसरे पैराग्राफ में यहाँ से यहाँ तक इसमें कवि ने ऑटम सीजन को एक महिला के तौर पर प्रस्तुत किया है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं क्या है अर्थ। कहते हैं कि हु हैव, ये जो हैद है, हैद है यहाँ पे, ये हैव का ही पुराना रूप है। ठीक है, पोएट में, पोएम कविताओं में ये यूज़ किया जाता है। बता दें कि दी मतलब तुम होता है, यू, यू के बदले में कविताओं में दी का यूज़ किया जाता है, टी एच डबल ई, और दाई मतलब होता है योर, तुम्हारा। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। हु हैव, इसको हैव पढ़ेंगे, इसको यू पढ़ेंगे और इसको योर पढ़ेंगे। क्लियर है? हाँ। और ये जो ऑफ्ट है ये ऑफन का शॉर्ट फॉर्म है, ऑफन मतलब कई बार, बार बार। और एमिड जो है वो एमिड्स्ट, एमिड्स्ट का फुल शॉर्ट फॉर्म है, एमिड्स्ट मतलब होता है बीच में, मिड, मिड मतलब होता है ना बीच में। हाँ, who have not seen you often amid your store, किसने तुम्हें अपने स्टोर में, तुम्हारा जो कारखाना है, तुम्हारा जो खादान है, ठीक है, खा स्टोर मतलब जहाँ पर अनाज रखे जाते हैं, किसने तुम्हें नहीं देखा, बार बार नहीं देखा, सबने तुम्हें देखा है। कहाँ कहाँ पर, अब कवि कहते हैं कि कहाँ कहाँ पर आप ऑटम सीजन को देख सकते हैं, कहाँ कहाँ पर जो देखने वाले हैं, जो सीज़न को देखने का नज़रिया रखते हैं, वो ऑटम सीजन को कहाँ कहाँ पर देख सकते हैं। तो कहते हैं कि who have not seen you often amid your store, किसने तुम्हें अपने स्टोर के, स्टोर के पास बार बार नहीं देखा। समटाइम्स, कभी कभी, Whoever seeks abroad, seeks मतलब होता है खोजना और एब्रोड का मतलब होता है इधर उधर, ठीक है। एब्रोड मतलब विदेश भी होता है, एब्रोड मतलब बाहर भी होता है, और एब्रोड का मतलब होता है किसी जगह में इधर उधर खोजना, ठीक है, अलग अलग दिशाओं में, ठीक है, इन इन डिफरेंट डायरेक्शंस, ये भी होता है एब्रोड का मतलब। तो जिस जब कभी भी किसी ने तुम्हें अलग अलग दिशाओं में या इधर उधर जब भी लोगों ने तुम्हें खोजा, जिसने तुम्हें खोजा, मे फाइंड, तुम्हें वो वो पा सकता है, ठीक है, तुम्हें पा, पाया जा सकता है, कहाँ पर तुम्हें देखा जा सकता है, पाया जा सकता है, वो आगे बताए हैं कवि ने कि ऑटम सीजन को कहाँ कहाँ देखा जा सकता है। दी दी मतलब तुम, you, thee you sitting careless on a granary floor, तुम ग्रेनरी फ्लोर पर जहाँ पर अनाज रखे जाते हैं उस ज़मीन पर तुम केयरलेस बैठे रहते हो, एकदम केयरलेस मतलब एकदम बेपरवाह रूप में तुम्हें बैठा हुआ कोई भी देख सकता है, ऑटम सीजन को कोई भी देख सकता है, मानो वो एक वो एक इंसान हो। ऑटम सीजन जो है, कवि की परिकल्पना देखिए कि कवि ने ऑटम सीजन को एक सीजन को एक इंसान के रूप में प्रेजेंट कर रहे हैं कि अगर कोई तुम्हें देखना चाहे, अरे ऑटम सीजन अगर तुम्हें कोई देखना चाहे तो तुम्हें देख सकता है। कहाँ कहाँ देख सकता है वो देखिए। दी दी मतलब you you sitting careless on a granary floor, अनाज के ज़मीन पर तुम्हें देखा जा सकता है। दाई दाई मतलब तुम्हारा, योर तुम्हारा, तुम्हारे बाल, thy hair soft lifted by winnowing wind, जो हवाएं बहती है, विनोइंग विंड मतलब होता है जो अनाज को उड़ाने वाली हवा होती है, ठीक है। आप देखते होंगे जब कोई ऊपर से जब अनाज जब काट के लाया जाता है उसको उसको जब अलग करके उसको जब उस ओसाना कहते हैं हम लोग, ठीक है, जब उसको ऊपर से गिराया जाता है और सूप लग करके हम उसको ऐसे ऐसे मारते हैं तो हवा जो बहती है और अनाज का जो गंदगी होता है वो जो बाहर निकल जाता है, उसे भी विनोइंग विंड कहा जाता है, और जोर से जो हवा बहती है उसे भी विनोइंग विंड कहा जाता है। तो दाई हेयर, तुम्हारे जो बाल हैं, ठीक है, soft lifted by the winnowing wind, वो जोर से बहते हुए इन हवाओं से तुम्हारे बाल जो हैं वो सॉफ्ट लिफ्टेड हो चुके हैं, थोड़े उठ गए हैं। ऐसे भी तुम्हें लोग देख सकते हैं कि जब हवा बहती है तो तुम्हारे उड़ते हुए बालों को देखा जा सकता है। ये सब जो पोएट है वो ऑटम सीजन से कह रहे हैं। और या कहाँ देख सकते हैं, on a half reaped furrow sound asleep, या फिर आधे कटे हुए जो फसल है, जो फसल आधे काट करके फसल को छोड़ दिया जाता है, ठीक है, और वो जो कतार जो लाइन फसल काट काट करके हम क्या करते हैं, लाइन लगाते हैं, कतार लगाते हैं। जब भी आप देखेंगे खेत में जब फसल काटा जाता है उसको काट काट करके उसे फ्यूरो में वो सजाया जाता है, कतार में सजाया जाता है। तो कहते हैं कि on on a half reaped furrow sound asleep, तुम्हें एकदम चैन से सोते हुए उस फसल पर देखा जा सकता है, आधे कटे हुए फसल की क्यारियों पर तुम्हें सोया हुआ देखा जा सकता है। ड्रॉज्ड, ड्रॉज्ड मतलब होता है एकदम मदहोश, ड्रॉज्ड विद द, और कहाँ देखा जा सकता है, कैसे देखा जा सकता है? Drowsed with the fume of poppies, जो पॉपीज है वो फूल का नाम है, ठीक है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, जो पॉपीज के सुगंध से, पॉपीज के सुगंध से एकदम मदहोश मदमस्त तुम्हें देखा जा सकता है। वाइल दाई, दाई मतलब तुम्हारा, वो जब, वाइल मतलब जब, तुम्हारा जो हुक है, हुक मतलब होता है जो हंसुआ होता है, हंसिया जो काटने वाला होता है उसे कहते हैं हुक। वाइल दाई, जब तुम्हारा हंसिया हंसुआ, स्पेयर्स द नेक्स्ट स्वैथ, जब तुम्हारा हंसुआ जो है वो अगले कतार को छोड़ करके, अगले कतार, and all its twinned flowers, और उस अगले कतार में जो फूलों का जो गुच्छा लगा हुआ है, जो फूलों की जो क्यारियाँ, जो फूल लिपटे हुए हैं अगले कतार में, उसको छोड़ते हुए जब तुम्हारा जो हंसुआ है, जो तुम्हारी हंसिया है, वो जब आगे बढ़ती है, एंड तो ऐसे भी तुम्हें देखा जा सकता है, क्योंकि उस फूल के कतार में किस फूल का पौधा है, पॉपीज़ का पौधा है, ये भी एक फूल का नाम है, इसलिए तुम, तुम्हारे हंसिया ने, तुम्हारे हुक ने उस फूल पौधों को, फूल के पौधों को नहीं काटा, और उस फूल के पौधे ने तुम्हें मदमस्त कर दिया, मदहोश कर दिया, तो ऐसे भी तुम्हें देखा जा सकता है। और कहाँ देखा जा सकता है? And sometime like a gleaner, और कभी-कभी तुम्हें ग्लीनर के रूप में भी देखा जा सकता है। ग्लीनर का मतलब होता है इकट्ठा करने वाला, बीच बीच करके इकट्ठा करने वाला, चाहे फसल काट करके जब उसको बिछा देते हैं तो उसे बीच समेट करके इकट्ठा करने वाले को ग्लीनर कहा जाता है। तो तुम्हें जो है कभी-कभी ग्लीनर के रूप में भी देखा जा सकता है। दाऊ, दाऊ मतलब तुम, यू डू, ये जो डॉस्ट है ये डू का पुराना रूप है, ठीक है। दाऊ मतलब you, gleaner, thou you keep steady thy laden head, जिसे तुम अपने सर पर लाद करके लगातार निरंतर, अक्रॉस अ ब्रूक, ब्रूक मतलब होता है जो छोटा नदी होता है, जो छोटी नदी होती है या छोटा नाला बोल सकते हैं, जो खेतों में क्यारियों में दिया, खेतों की क्यारियों में भी दिया रहता है, छोटे छोटे नाले जिसमें पानी बहते हैं। तो उस ब्रूक से होते हुए तुम्हें, उस ब्रूक को पार करते हुए और अपने सर पर उन चीज़ों को लाद करके आगे बढ़ते हुए भी तुम्हें देखा जा सकता है, ठीक है। जैसे कोई जो, जैसे कोई महिला जो किसान होती है, वो जब फसल काट करके जब जाती है, तो यहाँ पर कवि ने ऑटम सीजन को एक लेडीज़ के तौर पर इंडिकेट किया है, बताया है। उसके बाद है, और या फिर तुम्हें कहाँ देखा जा सकता है, और by a cider press. Cider press का मतलब होता है जो फल, फल से जो जूस निकालने वाली जो मशीन होती है, खास करके एप्पल का जूस निकालने वाला जो मशीन होता है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं उसका फोटो पिक्चर। तो उस जूस से विद पेशेंट लुक, और उस, उस जूस के सामने तुम एकदम पेशेंट लुक में एकदम धीरज रखकर एकदम शांत होकर के बैठी हुई हो।
दाऊ, तुम वाचेस्ट, वाचेस देखती हो, the last oozing hours by hours, उस जूस के मशीन से जो रस की बूंदें जो टपकती है, उस बूंदों को घंटों बैठ करके तुम्हें देखती हो। और ऐसे भी तुम्हें लोग देख सकते हैं कि तुम जूस के सामने जो उस एप्पल से जो मशीन से जो साइडर प्रेस है, उस मशीन से गिरती हुई बूंदों को देखते हुए लोग तुम्हें देख सकते हैं, तुम्हें ऐसे भी देखा जा सकता है। तो किस किस रूप में, किस किस रूप में आप ऑटम सीज़न को देख सकते हैं, किस किस रूप में कवि ने कहा है कि ऑटम सीज़न को देखा जा सकता है। तो पहले पैराग्राफ में ऐसे इंसान के बारे में, ऐसे इंसान के तौर पर और उन्होंने ऑटम सीज़न को इंडिकेट किया है, बताया है, जो दो सूरज का दोस्त है। और दूसरे पैराग्राफ में उन्होंने एक फार्मर के तौर पर, एक महिला के तौर पर ऑटम सीज़न को बताया है। चलिए अब अगला पैराग्राफ देखते हैं। इस पैराग्राफ में John Keats ने विंटर सीज़न में जो मौसम होता है, जो दिन का मौसम, दिन का कैसा समय होता है, उसके बारे में वर्णन किया है। बता दें कि John Keats एक बहुत बड़े कवि हैं। अपने छोटी सी उम्र में इन्होंने बहुत बड़ा नाम कमाया है। तो यहाँ पे ये जो आपके सामने में जो कविता है, ये भी बहुत बहुत ही अच्छी और बहुत ही मज़ेदार कविता है। इसमें देखिए जितने भी कवि आते हैं उन्होंने अक्सर स्प्रिंग सीजन का, वसंत ऋतु का वर्णन बहुत सारे कवियों ने किया है, लेकिन ऑटम सीजन का वर्णन बहुत कम कवियों ने किया है। और इन्होंने, John Keats ने ऐसा वर्णन किया है कि आपको लगेगा कि नहीं, ऑटम सीजन जो है वो स्प्रिंग सीजन से ज़्यादा बेहतर है। ये कवि की क्षमता है, इससे कवि पता चलता है कि कवि किस स्तर का कवि है और कैसा इनका, इनके लेखन की जो क्षमता है वो कैसी है। तो इसमें उनके दिन का वर्णन करते हैं, विंटर सीजन के दिन का। ये कहते हैं, ऑटम सीजन से ये कहते हैं, where are the songs of spring. Spring season का, वसंत ऋतु का गाना कहाँ है? वसंत ऋतु में जो गाने होते हैं वो गाना कहाँ है? आए वेयर are they, अरे वो कहाँ है? थिंक नॉट ऑफ देम. अब ये कहते हैं विंटर सीजन को कि तुम, ऑटम सीजन को कि तुम उसके बारे में मत सोचो, स्प्रिंग सीजन के गाने के बारे में, सॉन्ग के बारे में मत सोचो। दाऊ, दाऊ मतलब तुम, you, हैस्ट, हैस्ट मतलब हैव, यू हैव, दाई मतलब योर, मैंने बताया है। You have your music too, तुम्हारे पास भी तो अपना गाना है। जैसे वसंत ऋतु में अगर पक्षी गाते हैं तो ऑटम सीजन में भी तो पक्षी गाते हैं, और कैसे गाते हैं, क्या होता है, वो सब इन्होंने उसका वर्णन किया है और अच्छे से वर्णन किया। आपको बहुत मज़ा आने वाला है, आराम से देखते जाएं खाली। और अगर अच्छा लग रहा है दोस्तों तो प्लीज़ लाइक करके जाना, हौसला बढ़ता है, बहुत मेहनत से पढ़ाते हैं तो लाइक, कमेंट और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दें ताकि आपका ये अपना चैनल जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो करे और भी बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर्स आएँ, ठीक है। जितना ज़्यादा आप करेंगे उतना ज़्यादा आएगा। चलिए पढ़ते हैं, आगे देखते हैं। कहते हैं कि thou hast thy music too, you have your music too. तुम्हारे पास तो अपना गाना है, तो फिर स्प्रिंग सीजन के गाने की टेंशन क्यों लेनी, ठीक है। While barred clouds bloom the soft dying sky, और वो जो मस्त मौसम होता है जब वो बैड क्लाउड्स, बैड क्लाउड्स मतलब होता है जो वो जो बादल के जो छोटे छोटे टुकड़े जब आसमान में शाम के वक्त जब बादल के छोटे छोटे चमकीले टुकड़े जब चमकते हैं आसमान में ऑटम सीजन में, बैड क्लाउड्स ब्लूम, जब छोटे छोटे बादल के टुकड़े ब्लूम करते हैं, चमकते हैं, जैसे स्प्रिंग सीजन में फूल चमकता है। इस लाइन से, इस लाइन के द्वारा यहाँ पर कवि ने डायरेक्ट स्प्रिंग सीजन को चैलेंज किया है कि जिस तरह स्प्रिंग सीजन में फूल चमकता है ज़मीन पर, उसी तरह ऑटम सीजन में आसमान में बादल के टुकड़े जो छोटे छोटे टुकड़े होते हैं वो चमकते हैं। द सॉफ्ट डाइंग स्काई, वो जो ढलता हुआ जो दिन है, जो सॉफ्ट डाइंग जो डे है, देखो मृत्यु दो तरह से होती है, एक हार्ड डाइंग जो एक, एक भयंकर मृत्यु होती है, तो एक जो जब दिन एकदम बेकार गुजरे उसको कहते हैं एकदम एकदम हार्ड डाइंग, और एक जो अच्छा सा दिन गुजर रहा है उसको सॉफ्ट डाइंग डे बोलते हैं। तो ये जो सॉफ्ट डाइंग डे में, सॉफ्ट डाइंग डे में जो दिन गुजरता है और उसमें जब आसमान में बादल जब टुकड़े, बादल के टुकड़े जब चमकते हैं, and touch the stubble plains, और उसकी चमक, बादल की जो चमक है जब सूरज की किरणें बादल से टकरा करके जब स्टबल प्लेन्स पर, स्टबल का मतलब होता है खूंटी, जब खेत में जब मान लो गेहूं को काट करके जब छोड़ दिया जाता है या फसल को काट करके जब छोड़ दिया जाता है, उसकी खूंटी जब रह जाती है, तो उस खूंटी पर जब वो बादल से टकरा करके जब वो कलर आता है, पड़ता है उस खूंटियों पर, तो वो जो है वो रोज़ी ह्यू, एकदम गुलाबी रंग में वो ढल जाता है, गुलाबी रंग में वो चमकने लगता है, ऐसा लगता है कि मानो फूल चमक रहा हो। Then in a wailful choir, तब वेलफुल क्वायर में एकदम उदासी, उदास समूह में, ठीक है, वेलफुल मतलब होता है उदास, शोकाकुल, क्वायर, क्वायर मतलब समूह, the small gnats, small gnats मतलब होता है छोटे छोटे कीड़े मकोड़े मच्छर, जो जब, जब शाम ढलती है तो शाम के वक्त एकदम छोटे छोटे कीड़े मकोड़े मच्छर जब भिन भिनाने लगते हैं, एकदम एकदम म्यूजिक की तरह वो साउंड निकलता है। जब आप जाइएगा किसी नदी के किनारे बैठेंगे तब एक, एकदम कीड़े मकोड़ों का एकदम गाने की तरह साउंड निकलता रहता है, ठीक है। तो स्मॉल ग्नेट्स मॉर्न, मॉर्न का मतलब होता है गाना, ठीक है? मॉर्न मतलब होता है गाना, कराहना या गाना बोल सकते हैं। Among the river shallows among the river shallows कहाँ पर ये होता है? तो ये नदियों में जो पीले पीले जो छोटे छोटे पेड़ निकले रहते हैं, नदी के पानी में से जो पीला पीला छोटा छोटा पेड़ निकलता है, उसको सैलोज कहा जाता है, ठीक है? तो उस पेड़ पर बैठे हुए जो छोटे छोटे ग्नेट्स हैं, वो जब गाते हैं और कैसा लगता है? ऐसा लगता है बॉर्न एलॉफ्ट, बॉर्न मतलब जन्म लेना, एलॉफ्ट मतलब ऊपर, और सिंकिंग या फिर डूबना, ऊपर उठना या डूबना। As a light wind lives और डाइज। लाइट विंड का मतलब होता है हल्की हवा। जब धीमे धीमे हवा जब बहती है, तो जब धीरे धीरे हवा जब बहती है तो तब कैसा म्यूजिक निकलता रहता है। ऐसा लगता है कि एकदम म्यूजिक की तरह जब धीमी धीमी हवा बहती है तो एकदम साई साई नहीं, एकदम म्यूजिक की तरह एकदम बहुत मज़ा आता है। तो ऐसा लगता है कि वो जो हवा है वो वो ऊपर उठती है धीरे धीरे और फिर वही हवा जो है धीरे धीरे मर जाती है। उसी तरह लगता है कि उन जानवरों, वो जो कीड़े मकोड़े हैं, उनकी जो आवाज़ है वो भी उसी तरह बढ़ती है और घटती है, ठीक है। एंड फुल ग्रोन लैम्प्स, और एकदम जो लैम्प्स का मतलब क्या होता है, मेमना, बकरी के बच्चे या भेड़ के बच्चे, तो उनके जो बड़े बड़े बच्चे होते हैं, फुल ग्रोन मतलब एकदम बढ़े हुए एकदम बड़े बड़े बच्चे जो होते हैं, loud bleat from hilly bourne, पहाड़ की चोटियों से, पहाड़ के जो सीमा होती है, जो पहाड़ का जो अंत होता है, जहाँ पर पहाड़ लास्ट होता है, ठीक है, तो पहाड़ियों में से, पहाड़ की वादियों में से जो मेमने जो चिल्लाते हैं, जो ब्लीट करते हैं, आवाज़ करते हैं, चिल्लाते हैं, Hedge crickets sing, hedge cricket कहा जाता है झाड़ियों में जो क्रिकेट, क्रिकेट अपने घर में भी झिंगुर होता है, ठीक है, झिंगुर आप लोग समझते होंगे, उसे क्रिकेट कहा जाता है। तो वो जो झिंगुर होता है वो भी जब बोलता है तो पायल के छन छन की आवाज़ की तरह वो झिंगुर बोलता है, ठीक है। तो वो जो हेज क्रिकेट है, जो झाड़ियों में जो रहने वाले जो जो क्रिकेट्स हैं, जो झिंगुर हैं, जो जानवर हैं, जो जानवर नहीं कीट पतंग जो हैं, and now with treble soft, जो एकदम, जो एकदम मधुर आवाज़ में जब वो गाते हैं, the red breast whistles, red breast जो है वो पक्षी का नाम है जिसकी छाती लाल कलर की होती है, उस पक्षी को रेड ब्रेस्ट कहते हैं। The red breast whistles from a garden croft, garden croft का मतलब होता है बगीचा, बगीचे के जो पेड़ होते हैं उन पर बैठा हुआ जो रेड ब्रेस्ट होता है वो आवाज़ दे रहा है, व्हिसल्स सीटी बजा रहा है, अपनी धुन में गा रहा है। एंड गैदरिंग स्वेलोज, स्वेलोज जो है ये भी पक्षी का नाम है, और जो स्वेलोज हैं, जो छोटे छोटे जो पक्षी हैं, वे गैदरिंग मतलब इकट्ठे होकर के आसमान में चहचहा रहे हैं। तो ऐसा होता है विंटर ऑटम सीज़न की जो, का जो दिन होता है, ऑटम सीज़न का जो जो सुहाना जो दृश्य होता है, उसके बारे बारे में इस पैराग्राफ में उन्होंने वर्णन किया है। और इस पैराग्राफ में उन्होंने क्या वर्णन किया था कि ऑटम ऑटम सीज़न को किस तरह देखा जा सकता है, कहाँ कहाँ देखा जा सकता है। और इसमें उन्होंने क्या वर्णन किया था कि ऑटम सीज़न जो है वो क्या सब करता है। ऑटम सीज़न को उन्होंने एक इंसान की तरह माना है जो सूरज का दोस्त है और जो फलों को पकाता है, ठीक है, जो बीज हैं उनमें दाना भरता है, उनमें उनको स्वीटनेस देता है, मीठापन देता है। तो ऑटम सीज़न का पूरा वर्णन अगर देखा जाए तो इस कविता में ऑटम सीज़न का पूरा वर्णन किया गया है, ठीक है। John Keats को ऐसे ही दोस्तों, John Keats को ऐसे ही दुनिया के बेस्ट पोएट में नहीं रखा गया है, ठीक है। वो ऐसे ही सबसे बेस्ट पोएट नहीं है, बहुत ही बड़े, बहुत ही महान पोएट हैं। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा दीजिएगा, लाइक और कमेंट करके बताएं कैसा लगा। Thank you so much, bye bye, take care.